जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कश्मीर फाइल्स के बारे में आपको एक बात याद दिलाता हूँ। जब ये मूवी रिलीज हुई थी तब इसके कुल 1500 के करीब ही स्क्रीन्स थे, लेकिन जैसे जैसे दो दिनों में इसको पब्लिक ने देखना शुरू किया, इसका स्क्रीन बढ़कर 1500 से करीब साढ़े तीन से चार हज़ार स्क्रीन पहुंच गया। अब इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक मूवी की अगर लोकप्रियता है, उसका कंटेंट अच्छा मिला हुआ है, तो फिर आपको ना चाहकर भी इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखाना पड़ेगा। आज हम लोग जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं, इस मूवी के साथ कुछ ऐसा ही होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको कुछ ट्वीट्स दिखाता हूँ जिससे कि आपको भी समझ में आ जाएगा कि हम लोग आखिर किस तरह की बात यहाँ पर कर रहे हैं और किस तरह की मूवी की हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं, जिससे कि आप लोग भी थोड़ा सा कोरिलेट कर पाओ। ये एक ट्वीट किया है मूवीज़ फॉर यू ने, कार्तिकेय 2 हिंदी, पहले दिन 50 शोज, दूसरे दिन 150 शोज। मतलब आप देख रहे हैं ना सीधा सीधा किस तरीके से किस प्रपोजन में शोज के नंबर बढ़े। ये तभी बढ़ता है जब पब्लिक किसी मूवी में इंटरेस्ट दिखाती है। रवि तेजा साउथ इंडस्ट्री के बहुत बड़े अभिनेता हैं, इन सभी का नाम सभी जानते ही हैं। इन्होंने ट्वीट किया, congratulations to the team of Karthikeya 2 for the huge success, exceptional job in pulling out this brilliant tale. इतनी अच्छी कहानी को इतनी सुंदरता के साथ बाहर लाने के लिए कॉन्ग्रेचुलेट किया है रवि तेजा ने। अब ये भी भाई मूवी कुछ तो होगी तब तो ये कर रहे हैं। अभिषेक अग्रवाल, इन्होंने कुछ हाउसफुल, हाउसफुल के कुछ तस्वीरें लगाई हैं। ये लिखते हैं कि I bow down humbly to all the cinema fans it's मिलने वाले थे, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि वो उनका कहना था कि भाई मैं अगर ये चीज़ करूंगा तो मेरा अनुसरण कितने लोग करेंगे और मैं इस चीज़ को, इस नशे को फैलाना नहीं चाहता हूँ। अब क्यों साउथ इंडस्ट्री की वाहवाही ना हो, इसका कारण आप मुझे आप बता दीजिए। देखिए, माने या ना माने, Allu Arjun में कुछ तो ऐसी बात है जो लोग उनको इतना पसंद करते हैं, क्योंकि वहीं पुष्पा द राइज फिल्म के बाद जनता इनकी दीवानी हो चुकी है। बॉलीवुड की बात करें तो शायद ही ऐसा कोई अभिनेता हो जिसने पैसों के लिए नशे का प्रचार ना किया हो। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या बॉलीवुड वाले इस तरह के ऐड के लिए मना करते, वो भी जिसके लिए उन्हें करोड़ों रुपए मिल रहे हो। Allu Arjun सिर्फ फिल्मों में ही नशा करते दिखते हैं, रियल लाइफ में वे इन चीज़ों से कोसों दूर रहते हैं। वहीं बॉलीवुड के कुछ दिग्गज भले ही फिल्मों में साफ सुथरे दिखें, लेकिन असल ज़िंदगी में वे नशे में ही डूबे रहते हैं। मतलब इसी को लेकर एक ट्वीट किया गया कि भाई, अ, करीब 10 करोड़ रुपए एक गुटखा और लिकर का बनाने वाली एक ब्रांड ने ऑफर किए थे Allu Arjun को। Currently he is charging 7.5 crore for brand endorsement, kudos to the star for following his principles. ये ट्वीट आया था। साउथ इंडस्ट्री के ये ट्रेड एनालिस्ट हैं मनोवाला विजया बालन, इन्होंने ट्वीट करते हुए जानकारी दी थी कि भाई इस ऑफर को Allu Arjun ने ठुकरा दिया है। सोचिए, जिस नशे का ऐड करके बॉलीवुड के दिग्गज करोड़ों छापते हैं, उसी तरह के प्रचार को करने से आखिर Allu Arjun बार बार मना क्यों कर देते हैं? असल में अल्लू नहीं चाहते कि उनके चाहने वाले लोग प्रचार देखकर इन चीज़ों का इस्तेमाल करके अपनी ज़िंदगी तबाह कर लें। नशा करने की आदत से वे भले ही सबको रोक नहीं सकते, लेकिन नशे के प्रचार से तो खुद को दूर रख सकते हैं। बकौल Allu Arjun, उन्होंने खुद ही कहा था कि मैं अपने फैंस के बीच किसी भी गलत चीज़ का प्रचार नहीं करना चाहता। मैं खुद भी तंबाकू का सेवन नहीं करता हूँ और मैं नहीं चाहता कि लोग नशे की लत में पड़ें। लेकिन इसके ठीक अपोजिट अगर हम बॉलीवुड की बात करें तो बॉलीवुड में चाहे हम सदी के महानायक अमिताभ बच्चन की बात करें या फिर अक्षय कुमार की, मतलब अमिताभ बच्चन तो पिछले साल ही कमला पसंद pan masala का ऐड करने के बाद काफ़ी ज़्यादा विवादों में नजर आए थे, जिसमें उनके साथ रणवीर सिंह भी थे। लोगों ने जब उनके इस ऐड को देखा तो वो हैरान रह गए। लोगों ने कहा कि भले आखिर उन्हें ऐसे कैसे पैसों की जरूरत पड़ गई कि वो pan masala का ऐड करने लगे। इससे पहले बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान और एक्शन किंग सॉरी vimal देवगन नहीं, अजय देवगन भी एक साथ vimal pan masala ब्रांड का जो जुमा केसरिया कहते रहते हैं, इसका विज्ञापन करते हुए नजर आए थे। vimal से तो अजय देवगन का नाता अब काफ़ी पुराना है, लेकिन शाहरुख खान इससे पहली बार जुड़े थे। वहीं बॉलीवुड के दबंग सलमान खान भी राजश्री इलायची तंबाकू ब्रांड का विज्ञापन करते हुए नाचते हुए दिखाई देते हैं। इससे पहले सैफ अली खान, आमिर खान, गोविंदा, अक्षय कुमार भी पान बहार तो बाबा इलायची के ऐड में नजर आ ही चुके हैं। कई अभिनेताओं ने तो सोडा के नाम पर शराब तक को प्रमोट किया है। असल में असली हीरो Allu Arjun की तरह ही होते हैं, जो सिर्फ अपने बारे में नहीं बल्कि दूसरों की भलाई के बारे में भी सोचते हैं। पैसा कमाना ज़रूरी है, लेकिन समाज में गलत संदेश देकर कमाया हुआ पैसा आखिर किस काम का। अभिनेताओं के pan masala और शराब कंपनियों के विज्ञापन का असर उन लोगों पर पड़ता है जो उन्हें अपना आदर्श मानकर उनके जैसा बनने की कोशिश करते हैं। कुछ कम दिमाग लड़के तो हर तरह से इन एक्टर्स की कॉपी करते हैं। इस तरह वे नशे के आदी होकर अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करते हैं। अब ज़रा आप सोचिए कि क्यों लोग बॉलीवुड से चिढ़े हुए हैं और क्यों साउथ सिनेमा से प्यार करते हैं। अब लोगों की नज़र में कौन हीरो होगा और कौन ज़ीरो। बॉलीवुड वालों को कुछ तो इस पैन स्टार से सीखना चाहिए जो ना तो खुद नशा करता है और ना ही नशे का प्रचार करता है, जो आसमान की ऊंचाइयों पर पहुंचने के बाद भी अपनी संस्कृति का पालन करते हुए ज़मीन से जुड़ा हुआ है। अक्षय कुमार भले ही फिट इंडिया को प्रमोट करते हो, लेकिन vimal का ऐड करने तो वही पहुंच गए थे। बहिष्कार हुआ तो पीछे हट गए, लेकिन क्योंकि वो पैसे ले चुके हैं तो ऐड तो अभी भी चल ही रहा है। अब इसके बारे में क्या कहें, मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।